दोस्तों, अगर आप 2024 में अपनी लाइफ को पूरी तरीके से चेंज ओवर करना चाहते हैं तो आपके सामने सबसे बड़ा मौका आपके लिए लेकर आती है एनडीए। जी हाँ दोस्तों, एनडीए के द्वारा आप direct Indian army, air force और नेवी में एज अ ऑफिसर की पोस्ट पर ज्वाइन होते हैं, जिसमें आपको डायरेक्ट ऑफिसर बनाया जाता है, जिसके बाद आपका पूरा जीवन ही बदल जाता है, आपकी, आपके परिवार वालों की पूरी लाइफ ही चेंज हो जाती है। तो अगर आप चाहते हैं कि 2024 में आप एनडीए में फाइनल सिलेक्शन में अपना नाम देखें, फाइनल मेरिट लिस्ट में अपना नाम देखें और यहाँ पर एनडीए के द्वारा इंडियन आर्मी, एयरफोर्स या नेवी को ज्वाइन करें, तो आपको आज से ही बिल्कुल सीरियस हो जाना है अपने लिए, अपनी फैमिली के लिए। क्योंकि दोस्तों एनडीए बार-बार मौका नहीं देती है। एनडीए में जाने के लिए आपको केवल कुछ ही चांस मिलते हैं, उसके बाद आपकी एज लिमिट ओवर हो जाती है, उसके बाद आप इसका फॉर्म ही अप्लाई नहीं कर पाते। तो इसीलिए आपके पास बहुत बड़ा मौका है, इसको अपने हाथ से बिल्कुल भी ना निकलने दें। तो दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं कि आपको NDA एग्ज़ाम की तैयारी कैसे करनी है ताकि फर्स्ट अटेम्प्ट में ही आप इसको बिल्कुल क्लियर कर दो बहुत ही इजी तरीके से। यहाँ पर आज मैं एक बहुत ही इजी यहाँ पर वे बताऊंगा जिस पर चलकर आप बहुत आसानी से एनडीए का एग्ज़ाम क्या कोई सा भी एग्ज़ाम बहुत आसानी से पास कर सकते हो। क्योंकि दोस्तों सबसे बड़ी दिक्कत क्या है, मेहनत करना दिक्कत नहीं है, सबसे बड़ी बात है, सबसे बड़ी दिक्कत है सही रास्ते पर मेहनत करना, कि आप किस तरीके से मेहनत कर रहे हैं, कहाँ पर आपको पढ़ना है, क्या चीज़ आपको छोड़नी है, क्या टॉपिक आपको पढ़ना है। क्योंकि बच्चों को यही नहीं पता होता कि वो कहाँ से पढ़ें, कैसे पढ़ें, कौन सी बुक बेस्ट है, कौन सा टीचर बेस्ट है, किस टॉपिक पर फोकस ज़्यादा करें, किस पर ना करें, उनको कुछ पता ही नहीं होता। वो केवल मेहनत करते जाते हैं और गलत दिशा में मेहनत करते हैं। इसीलिए सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि आपको सही डायरेक्शन में मेहनत करनी है। तो आज मैं आपको यही बताऊंगा कि किस तरीके से आपको आगे बढ़ना है और कैसे आपको क्या तैयार करना है। तो दोस्तों सबसे पहली बात होती है, जब हम किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं तो उसका सिलेबस होता है। उसके सिलेबस को हमें देखना होता है कि उसके सिलेबस में कौन-कौन से सब्जेक्ट आ रहे हैं, उन सब्जेक्ट से कौन-कौन से टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो यहाँ पर एनडीए आपको टॉपिक देती है, टोटल टॉपिक देती है कि हाँ यहाँ से आपका जो है एग्ज़ाम है वो बनेगा। तो इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, यहाँ पर उसके नोटिफिकेशन में सभी कुछ लिखा हुआ है और इसकी मैंने अलग से वीडियो भी बनाई है टॉपिक वाइज सिलेबस की, उसको आप देख लीजिएगा और उसको आप अपने फ्रंट पेज पर ज़रूर लिखिएगा, क्योंकि एक एक टॉपिक आपको पता होना चाहिए कहाँ से आपका एग्ज़ाम पेपर बनता है। तो दोस्तों सबसे पहले सिलेबस आप देखिए, अच्छे से पढ़िए। उसके बाद दूसरा नेक्स्ट स्टेप आता है उसको लर्न करना, उसको सीखना।
जी हाँ दोस्तों, सिलेबस के बाद सबसे यहाँ पर मेन चीज़ होती है सीखना। एक एक टॉपिक आप उठाइए हर सब्जेक्ट का, यहाँ पर उस टॉपिक को लीजिए और उसको सीखिए। चाहे आप यूट्यूब से सीखिए, चाहे आप ऑफलाइन टीचर से सीखिए, चाहे आप बुक से सीखिए, जहाँ से आपको बेस्ट लगे वहाँ से सीखिए, लेकिन आपको लर्न करना है, आपको उसको सीखना है। तो दोस्तों एक एक टॉपिक जैसे ही आप सीखते चले जाओगे डेली, उसके बाद आप देखोगे आपने सभी टॉपिक सीख लिए, सभी चीज़ें आपको आने लगी। तो दोस्तों जैसे ही आप चीज़ें सीख जाओ उसके तुरंत बाद आपको क्या स्टार्ट कर देना है, उसके बाद आपको स्टार्ट करनी है अपनी प्रैक्टिस। जी हाँ दोस्तों, जो भी आपने सीखा उसकी प्रैक्टिस आपको डेली करनी है, उसकी डेली प्रैक्टिस आपको स्टार्ट कर देनी है। जैसे ही आपका 60% कोर्स पूरा होता है, 60% चीज़ें आप सीख लेते हो, उसके बाद ही आप अपनी प्रैक्टिस स्टार्ट कर दो और आपको अपनी प्रैक्टिस जहाँ से भी करनी है वहाँ से कर सकते हो। प्रैक्टिस के लिए आप बुक ले सकते हो, बुक रेफर कर सकते हो। बेस्ट बुक की मैंने वीडियो बना रखी है, उसका लिंक भी मैं आपको दे दूंगा। बाकी आपके पास जो भी बुक हो, आपने जो भी ले ली हो, वो ही बेस्ट होती है। कोई यहाँ पर अलग से बेस्ट नहीं होती। जो हमारे पास है अगर हम उसी को बढ़िया कर लें वो ही हमारे लिए क्वालिटी बेस्ड होता है। तो प्रैक्टिस आपको स्टार्ट कर देनी है। दूसरे नंबर पर आपको क्या करना है, यहाँ पर प्रैक्टिस के बाद आपको लगाने हैं मॉक टेस्ट। जी हाँ दोस्तों, ऑफलाइन पेपर आपका होता है तो आपको ऑफलाइन ही मॉक टेस्ट लगाने हैं। यहाँ पर आपको प्रैक्टिस सेट लगाने हैं। आप एक प्रैक्टिस सेट की बुक ले आइएगा। प्रैक्टिस सेट की बुक मैं आपको बता दूंगा कौन-कौन सी आप ले सकते हैं। यहाँ पर मैं 3-4 बुक प्रैक्टिस की आपको बता दूंगा कि आप इनको ला सकते हैं, बेस्ट हैं। बाकी आप जो भी आपको ठीक लगे आपकी नॉलेज के अनुसार आप उसको ला सकते हैं, लेकिन आपको प्रैक्टिस सेट स्टार्ट कर देने हैं अपने कोर्स कंप्लीट होने के बाद ही। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर प्रैक्टिस सेट बहुत ही इंपॉर्टेंट है और उसको आपको टाइम के, अपने टाइम के अंडर में करना है। जितना टाइम आपको एग्ज़ाम में मिलता है उतने ही टाइम में उसको सेट करना है और बिल्कुल इस तरीके से देना है जैसे आपका एग्ज़ाम चल रहा हो। क्योंकि दोस्तों जैसे आपके प्रैक्टिस सेट में नंबर आते हैं, जितने क्वेश्चन यहाँ सही होते हैं लगभग उतने ही वहाँ पर आपके एग्ज़ाम में सही होते हैं। इस चीज़ से आपको पता चल जाता है आपका कौन सा टॉपिक वीक है, कौन सा टॉपिक आपका स्ट्रोंग है, कौन से सब्जेक्ट में आपको कहाँ दिक्कत आ रही है। इसीलिए यहाँ पर प्रैक्टिस सेट सबसे इम्पोर्टेंट होता है। दोस्तों प्रैक्टिस सेट के साथ साथ सबसे इम्पोर्टेंट होता है आपका रिवीजन। जी हाँ दोस्तों, आपने सीख लिया, सब चीज़ें लर्न कर ली, आपका कोर्स पूरा हो गया, लेकिन 90% लोग यहाँ पर सबसे बड़ी गलती क्या करते हैं कि वो अपना रिवीजन नहीं करते। चीज़ों को केवल एक बार ही सीख लेते हैं, दोबारा उसको खोल कर ही नहीं देखते, क्योंकि उसको दोबारा खोल कर देखने का मन ही नहीं करता। तो ये चीज़ सभी के साथ होती है, लेकिन आपको ज़बरदस्ती रिवीजन अपना करना होता है। कम से कम 3 बार आपको रिवीजन करना ही होता है। कम से कम 3 से 5 बार अगर आपने रिवीजन कर लिया पांच बार अगर आपने किसी चीज़ का रिवीजन कर लिया तो वो चीज़ आपके माइंड में हमेशा के लिए सेट हो जाती है और मिनिमम तीन बार तो आपको करना ही है। इससे कम करोगे तो आपका सिलेक्शन नहीं होने वाला, ये चीज़ मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। इसीलिए रिवीजन सबसे इम्पोर्टेंट है। कोर्स कंप्लीट हो जाने के बाद आप पीछे से रिवीजन स्टार्ट करते रहना ताकि आपको कोई भी चीज़ भूले ना, आपके माइंड से कोई भी चीज़ निकले ना, आपके माइंड में वो चीज़ रिकॉल होती रहे। तो इस तरीके से अगर आप करोगे तो आपका तीन महीने के अंदर ही आप देखोगे कि आपके अंदर एक सेल्फ कॉन्फिडेंस आ गया है कि हाँ, इस बार मैं एनडीए का एग्ज़ाम बहुत ही ईजीली क्रैक कर सकता हूँ। तो ये कॉन्फिडेंस जो है दोस्तों वो अपने आप ही आने लगता है, खुद ही आने लगता है जब हम मेहनत करते हैं। तो आज मैंने आपको क्या बताया, सबसे पहला स्टेप है सिलेबस देखना, सिलेबस के टॉपिक्स को देखना, कहाँ से आपका पेपर बन रहा है। दूसरा आपको क्या करना है, सीखना है, लर्न करना है। उसके बाद क्या करनी है, प्रैक्टिस करनी है। उसके बाद क्या करना है, मॉक टेस्ट लगाने हैं, प्रैक्टिस सेट लगाने हैं। और यहाँ पर लास्ट में आपको क्या करना है, रिवीजन करना है। और दोस्तों एक चीज़ यहाँ पर मैं भूल गया हूँ, मॉक टेस्ट जब प्रैक्टिस सेट आप लगाओगे उसके साथ ही प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर भी आपको लगाने हैं। ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को आपको ज़रूर लगाना है एज अ मॉक टेस्ट के तौर पर, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो है आपको पता चलेगा कि एनडीए किस तरीके से क्वेश्चन बनाकर पूछता है, कैसे कैसे क्वेश्चन आपके एनडीए के एग्जाम में आते हैं। तो आपको इसके लिए अपने मानसिक रूप से आप तैयार हो जाते हैं कि हाँ, आपने बहुत प्रैक्टिस की है, आपने बहुत मेहनत की है, आपको बहुत चीज़ें पहले से ही आती हैं। तो इसीलिए अगर आप इस तरीके से चलोगे, इस तरीके से मेहनत करोगे तो आपको एनडीए का एग्ज़ाम क्रैक करने में कोई दिक्कत नहीं होगी। आप बहुत ही आसानी से एनडीए के एग्ज़ाम को क्लियर कर दोगे और फाइनल कट ऑफ में आपका नाम जरूर आएगा। तो दोस्तों ये चीज़ें मैंने आपको बताई हैं। मेहनत आपको करनी है, मेहनत सभी करते हैं, लेकिन आपको सही दिशा में मेहनत करनी है, सही डायरेक्शन में मेहनत करनी है तो ही रिजल्ट आएगा। वरना मेहनत ऐसे ही करते रहो बिना किसी तरीके से, बिना कुछ देखे, बिना कुछ समझे, तो उससे कोई रिजल्ट नहीं निकलेगा, आप ज़िंदगी भर ऐसे ही रह जाओगे। तो इसीलिए जो मैंने कहा है उस पर आपको अप्लाई करना है और तरीके से मेहनत करनी है। और मेरे अलावा अदर की भी वीडियोस आप देख सकते हैं, क्योंकि तैयारी की बहुत सारी वीडियोस होती हैं, उससे हमारे माइंड को पता चलता है कि हाँ, हमें अपनी स्ट्रैटेजी बनाने में किस तरीके से अपनी स्ट्रैटेजी बनानी है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में केवल इतना ही, फिर मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।